मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के सामने 2024 संस्कृत का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर लेकर के आ गया हूँ। ये कक्षा 10 का पेपर है और आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोर्ड एग्जाम से पहले पूरा पेपर जरूर सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में दिखने वाले हैं। ठीक है, पेपर कोड वगैरह आप लोग देख लीजिए, देखना हो तो। ठीक है, समय आप लोग देख लीजिए, तीन घंटे पंद्रह मिनट, पूर्णांक सत्तर का है। निर्देश पढ़ लीजिए। अब सीधा क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ठीक है, और एक एक क्वेश्चंस को हल कराते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पे देखिए, खंड आ बहुविकल्पीय प्रश्न आपका स्टार्ट होता है। यहाँ पे लिखा है प्रश्न संख्या एक व दो, यानी एक एवं दो गद्यांश आधारित प्रश्न है। निम्न गद्यांश को पढ़ें एवं सही उत्तर का चयन करें। यानी नीचे जो दो प्रश्न दिए गए हैं वो इस गद्यांश से रिलेटेड हैं। इस गद्यांश को पढ़ना है और नीचे दिए गए दोनों प्रश्नों का उत्तर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे गद्यांश है महाकवि कालिदासः संस्कृत कवि नाम मुकुटमणि अस्ति, यानी महाकवि कालिदास संस्कृत के कवियों में मुकुटमणि हैं, अर्थात सर्वश्रेष्ठ हैं। न केवलं भारत देशस्य अपितु समग्र विश्वोत्कृष्ट कविषु स एकतमो अस्ति, यानी केवल भारत देश में ही नहीं अपितु संपूर्ण विश्व के उत्कृष्ट कवियों में वह अद्वितीय हैं। तस्या अनवद्या कीर्ति कौमुदी देश देशांतरे प्रस्तास्ति, यानी उनकी अनविज्ञ कीर्ति कौमुदी जो है देश देशांतरों में फैली हुई है। भारत देश से जन्म लब्ध्वा स्वकवि कर्मणा देवमालिम देववाणीम अलंकृ अलंकुर्वाणः स न केवलं भारतीय कवि अपितु विश्व कविरति सर्वयान्द्रियन्ते, यानी भारत देश में जन्म प्राप्त करके अभी अपने कवि कर्मों से देववाणी को अलंकृत करने के कारण वह केवल भारतीयों भारतीय कवि के रूप में नहीं अपितु विश्व कवि के रूप में भी सब लोगों के द्वारा आदर किए जाते हैं। ठीक है, अब देखिए पहला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश कस्य पाठस्य उद्धृतः अस्ति, ये किस पाठ से लिया गया है? तो पहला है जीवनम निहितम वने, दूसरा है नैतिक मूल्यानि, तीसरा है कवि कुल गुरु कालिदासा, चौथा है विश्व कवि रविंद्र। तो ये कवि कुल गुरु कालिदासा से लिया गया। ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, संस्कृत कवि नाम मुकुटमणि का अस्ति, यानी संस्कृत के कवियों में सर्वश्रेष्ठ कौन है? विश्व कवि रविंद्र, महा महाकवि वाल्मीकि, वेद व्यासा, कालिदासा। तो यहाँ पे देख सकते हो महाकवि कालिदासा संस्कृत कवि नाम मुकुटमणि अस्ति, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं अगले पेज पे। तो देखिए दोस्तों, अगला पेज है आप सभी के सामने, नैतिकता या प्राणभूतम तत्वम किम, यानी नैतिकता का प्राणभूत तत्व क्या है? स्वस्य हितम, परेशाम हितम, विदेशिया नाम हितम, पशु नाम हितम। तो इसका करेक्ट आंसर होगा परेशाम हितम। ठीक है, अगला देखिए, व्यासस्य कृति अस्ति, यानी व्यास की कृति कौन सी है? रामायणम, श्रीमद्भगवद गीता, मेघदूतम, भाषा। तो करेक्ट आंसर होगा श्रीमद्भगवद गीता। ठीक है, अगला देखो, विबुध बोध बुधई का सेव्यते, तो आप लोग पढ़े होंगे, एक श्लोक है, इस श्लोक का ही ये लिया गया है। ठीक है, विबुध विविध बोध बुधई का सेव्यते, तो लक्ष्मी। ठीक है ना।
अगला देखिए, कम स्नानम न कुर्यात, कम स्नानम न कुर्यात बालकम आतुरम दिनम अबालकम। तो स्नानम न कुर्यात आतुरम यानी जब व्यक्ति रोगी हो, आतुर हो, तब उसे स्नान नहीं करना चाहिए। अगला देखो, वाणी कम समलम करोति, वाणु किसे समलिम करोति यानी किसे सुशोभित करती है, पशुम को कि सर्पम को कि पुरुषम को कि मानवम को। तो वान्य का समलम करोति या पुरुषा संस्कृता धारिते, यानी उस पुरुष को सुशोभित करती है जो इसे धारण अपने ऊपर धारण करता है, ठीक है, वाणी। तो ये पुरुष का हो जाएगा पुरुषम। श्लोक के अंश दिए गए हैं। अगला देखो, पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जलम अन्नम सुभाषितम, तो इसी में एक गैप दे दिया और पूछ लिया पृथिव्याम पृथिव्याम रत्नानि संति, यानी कितने रत्न हैं, चार हैं कि तीन हैं कि एक हैं कि सात हैं। तो इस श्लोक के अनुसार पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि यानी ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला देखिए, नागानंद नाटकस्य रचयिता कः अस्ति? नागानंद नाटक के रचयिता कौन है? गांधी, महात्मा, कालिदास, हर्षवर्धन। तो करेक्ट आंसर होगा हर्षवर्धन, ठीक है। अगला देखो, सुमेधा कस्माः पुत्री आसीत, विनयस्य रंभायाः चपलायाः रमानाथस्य। तो सुमेधा जो थी विनय की पुत्री थी, विनयस्य, ठीक है। अगला देखो, महेश्वर सूत्राणि संख्या अस्ति, यानी महेश्वर सूत्रों की संख्या है कितनी? एकादश यानी ग्यारह, चतुर्दश यानी चौदह, दस मने दस, त्रयोदश मने तेरह। तो महेश्वर सूत्र चौदह है, सब लोग जानते हैं, ठीक है। चतुर्दश आप लोग लगा देंगे। अगला देखिए, यण प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण कौन से हैं? तो देखिए, जब प्रत्याहार शुरू होता है तो पहला अक्षर गिना जाता है, लास्ट अक्षर छोड़ा जाता है, ठीक है ना। तो जैसे है वरट लड़, तो या से शुरू करेंगे, या वा रा और ला को छोड़ देंगे, ठीक है। है वा रा ट, टा को छोड़ देंगे और अड़ा को छोड़ देंगे, ठीक है ना। तो आपका ये वाला आ जाएगा, या वा रा ला। महेश्वर सूत्र याद है तो आप इसे अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अगला देखिए, अहम गच्छामि में संधि कौन सी है? अनुस्वार, परसवर्ण, वृद्धि, यण। तो मो अनुस्वार है तो आपका पहला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, विसर्ग का उच्चारण स्थान होता है क्या? पहला ऑप्शन है कंठ, दूसरा ऑप्शन है तालु, तीसरा ऑप्शन है दंत, चौथा ऑप्शन है मूर्धा। तो आप लोग एक सूत्र पढ़े होंगे, अकुह विसर्जनीय नामक कंठा, ठीक है ना, यानी ये कंठ में आता है विसर्ग, विसर्ग आपका कंठ में आता है, ऑप्शन ए सही होगा। अगला देखिए, बालिके किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? ठीक है, तो बालिका का रूप है बालिका, बालिके, बालिका, ठीक है ना। तो ये प्रथमा विभक्ति द्विवचन का ही रूप है, तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला देखिए, त्रिभुवनम में समास कौन सा है? द्विगु समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय, बहुव्रीहि। तो त्रिभुवनम में जो समास है दोस्तों द्विगु समास है, ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला देखिए, पठेत किस लकार का रूप है? लट लकार, लोट लकार, विधि लिंग लकार, लिट लकार। तो पठेत पठेताम पठेयुः पठेह पठेतम पठेत पठेयम पठेव पठेम, ये विधि लिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, ठीक है, ऑप्शन आपका सी सही होगा। अगला देखिए, वृक्षात में कारक कौन सा है? तो यहाँ पे देखेंगे वृक्षात पंचमी विभक्ति का शब्द है, तो जब पंचमी विभक्ति आ जाएगी तो वहाँ पे अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है, अपादान से संप्रदान के लिए, है ना, अपादान आपका हो जाएगा। अगला देखिए, छात्रस चलती का संधि विच्छेद क्या है? तो छात्रस प्लस चलती ये गलत होगा, छात्र चलती ये भी गलत, छात्रों चलती ये भी गलत, छात्रा प्लस चलती आपका ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है। हम्म, अगला देखिए, अनुभूय में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? तो अनुभूय में अक्त्वा प्रत्यय है कि लेप प्रत्यय है कि टाप प्रत्यय है कि अनियर है? तो अनुभूय में लेप पत्थर प्रत्यय है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। अब देखिए यहाँ पे खंड बा वर्णनात्मक प्रश्न आ चुका है, दिया गया है निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश का हिंदी में अनुवाद कीजिए। चार अंक दिए गए हैं, दो गद्यांश दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो वस्तुता माने वास्तव में, कालिदासा माने कालिदास, मूर्धन्यतमा माने सर्वश्रेष्ठ भारतीय कवि माने भारतीय कवि हैं। एक एक तस तस्य माने एक और, तस्य माने उनकी कृतिषु माने रचनाओं में काव्य के उचित गुणों का समाहार दिखाई पड़ता है। तो अपर तस्य माने दूसरी ओर भारतीय जीवन पद्धति की सर्वांगीणता वहाँ पर राजते माने सुशोभित होती है। काव्य उत्कृष्ट की दृष्टि से उनके काव्यों में मानव मन की सूक्ष्म अनुभूतियों का इंद्रधनु किसी भी सहृदय व्यक्ति के मन को आवर्जयितुम यानी क्या करने में, अपहरण अपहरित करने में पार्यति माने संभव है या सक्षम है, ठीक है। प्रकृति अपि स्वजड़त्तम विहाय यानी प्रकृति भी अपनी जड़ता को त्याग करके सर्वत्र माने सभी जगह मानव सहचरी वाचरयति यानी मानव के सहचरी के रूप में आचरण करती है। यहाँ पे दूसरा देखिए दिया गया है रविंद्रनाथ से जन्म कलिकाता नगरे यानी रविंद्रनाथ का जन्म जो है कलकत्ता नगर के एक षष्टिधिकारष्टदशतमे यानी 1861 में, यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। 1861 ख्रीष्टाब्दे माने ईस्वी में मई मासस्य माने मई महीने के सप्तमे दिवसे माने सात तारीख को अभवत माने हुआ, ठीक है। अस्य जनका देवेंद्रनाथा जननी शारदा देवी चास्ताम यानी इनके पिता देवेंद्रनाथ और माता शारदा देवी थी, ठीक है। रविंद्रस्य जन्म एकस्मिन् संभ्रांते समृद्धे ब्राह्मण कुले जातम यानी रविंद्र का जन्म एक समृद्ध और संभ्रांत परिवार में हुआ था। यस्य संविधे अचला विशाला संपत्ति राशित जिनके पास अचल और विशाल संपत्ति थी, ठीक है। अब देखिए चौथा, यानी क्या कहते हैं, अमीर घर में पैदा हुए थे। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित पाठों में से किसी एक पाठ का सारांश लिखना है। कवि कुलगुरु कालिदासा, और आगे देखिए दिया गया है जीवनम निहितम बने और नैतिक मूल्यानि, ठीक है। यहाँ पे तीसरा प्रश्न है निम्नलिखित श्लोकों में से किसी एक श्लोक की हिंदी में व्याख्या करना है। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। दूसरा है सर्वपर्वसम दुखः सर्वमातवसम सुखम एतद्विधात समसेन लक्षणम सुख दुखियो, ठीक है ना। यानी अभिवादनशील से यानी जो बड़े लोगों का अभिवादन करता है और नित्य वृद्धों की सेवा करता है, उसकी चार चीज़ें बढ़ती हैं, आयु, विद्या, यश और बल, ठीक है। और दूसरों के बस में रहना ही दुख है, अपने बस में रहना ही सुख है, यह सुख दुख के लक्षण है, ठीक है। ये तद्विधात समसेन लक्षणों सुख दुख यानी ये दुख और सुख के लक्षण है। यहाँ पे निम्न सूक्तियों में से किसी एक सूक्ति की हिंदी में व्याख्या करना है। समत्वम योग उच्चयते पांडवा नाम महारथम सर्वपर्वसम दुखम, ठीक है। चौथा देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक श्लोक का अर्थ आपको संस्कृत में लिखना है। श्लोकस्तु श्लोकताम याति यत्र तिष्ठन्ति साधवः लकारो लुप्यते यत्र तत्र तिष्ठन्ते असाधवः। आप लोगों को कुछ नहीं आएगा तो इधर उधर शब्दों को पलट करके लिख देंगे, यही संस्कृत में अर्थ हो जाएगा। क्योंकि संस्कृत में कोई भी विशेष रूल नहीं है कि पहले क्रिया आए उसके बाद कर्ता आए, ये आए वो आए, ठीक है। जो आपको मन हो वो शब्द पहले लिखो, जो बाद में मन हो उसको बाद में लिखो। वाच्यम श्रद्धा समेतस्य पृच्छ तस्य विशेषतः प्रोक्तम श्रद्धा विहीनस्य याप्य अरण्य रुदितोपमम, ठीक है। यहाँ पे दूसरा दिया गया है। अब निम्नलिखित में से किसी एक पात्र का चरित्र चित्रण हिंदी में करना है। महात्मना संस्मरणानी पाठ के आधार पर गांधी जी का, कारुणिको जीमूतवाहना पाठ के आधार पर जीमूतवाहन का, वयम भारतीय पाठ के आधार पर अध्यापक का, ठीक है। अब निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर संस्कृत में लिखना है। रमानाथम रक्तम का अददात जातक मालायाः रचयिता कः जीमूतवाहनः कस्य पुत्रः आसीत्, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित रेखांकित पदों में से किसी एक पद में निर्देशानुसार विभक्ति का नाम लिखना है। रामः नेत्राभ्याम पश्यति, यानी नेत्राभ्याम में आपको विभक्ति बताना है। सह पादेन खंजः, सह पादेन खंजः माने वो पैर से खंज है, लंगड़ा है, ठीक है। यानी इसमें भी ये नांग विकार सूत्र लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे बालका विद्यालय पठति, यानी बालक विद्यालय में पढ़ता है, ये सब चीज़ें इनमें तीनों में किसी एक पद में आपको विभक्ति बता देना है, ठीक है। रामः नेत्राभ्याम पश्यति सह पादेन खंजः। और यहाँ पे अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक पद में प्रत्यय आपको बताना है, आगत्य, पीत्वा और चलनीय तीन में से किसी एक में। और निम्नलिखित में से किसी एक का वाच्य परिवर्तन आपको कर देना है। सह माम रक्षति, सह प्रश्नम पृच्छति, रमेश गम्यते, ठीक है। और यहीं पे अगला देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से किन्हीं तीन वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। काशी विशाल नगरी है, रोहन चित्र देखता है, मैं पिताजी के साथ बाजार जाता हूँ, आज मैं प्रयाग जाऊँगा, मैं पवित्र जल में स्नान करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे दसवां देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर संस्कृत में आठ वाक्यों में निबंध लिखना है। परोपकारः अनुशासनम सदाचारः विद्या ददाति विनयम। अब यहाँ पे ग्यारहवां देखिए, निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो पदों का संस्कृत में वाक्य प्रयोग करना है। नाम का, अपठत का, आदाय का, आकाशे का, ठीक है। इस तरीके से पूरा पेपर मैंने आपको दिखाया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। इसके एक एक प्रश्न को सॉल्व जरूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना। इसी तरीके के मॉडल पेपर प्रत्येक विषय का पाने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।